आज से अगर 20-25 साल पहले की बात की जाए, जब भी एक व्यक्ति को पैसे की आवश्यकता होती थी तो वो व्यक्ति या तो किसी अपने यार दोस्त से पैसा लेता था या फिर वो व्यक्ति किसी ऐसे साहूकार के पास में जाता था जो कि उसको पैसा दे दे, भले ही वो उससे इंटरेस्ट ले ले ज़्यादा, क्योंकि बहुत ज़्यादा व्यक्ति को जब पैसे की आवश्यकता होती है, व्यक्ति चाहता है कि उसको किसी भी तरीके से पैसा मिल जाए, तो व्यक्ति के पास में यही सारे ऑप्शन थे। लेकिन आज की डेट में अगर देखा जाए तो व्यक्ति के पास में मल्टीपल ऑप्शन ओपन हो चुके हैं। अगर किसी व्यक्ति को पैसे की आवश्यकता है तो व्यक्ति चाहे तो हजार रुपए की भी आवश्यकता है तो एक लोन एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकता है, वहां से भी वो लोन ले सकता है, हजार रुपए के पंद्रह सौ या फिर दो हजार रुपए दे सकता है। अगर किसी व्यक्ति को चार हजार की जरूरत है वो भी आसानी से मिल जाएंगे, दस हजार की जरूरत है वो भी आसानी से मिल जाएंगे। तो कुल मिलाकर के आज की डेट में देखा जाए तो ऑनलाइन डिजिटली तरीके से बहुत ज्यादा आसान मामला हो गया है। लेकिन यही ऑनलाइन डिजिटल तरीका जो है वो आपके भविष्य को, आपके फ्यूचर को पूरे तरीके से बर्बाद करा रहा है। इससे बहुत ज्यादा नुकसान हो रहे हैं, इससे बहुत ज्यादा दिक्कत परेशानी बन रही है। ऐसे बहुत सारे आ, हमारे सब्सक्राइबर्स हैं जो कि पूरे तरीके से किसी ना किसी बैंक एनबीएफसी से किसी से दस हजार रुपए का लोन ले लिया, किसी ने बीस हजार रुपए का लोन ले लिया, किसी ने पच्चीस हजार रुपए का लोन ले लिया, किसी ने चालीस हजार रुपए का लोन ले लिया, किसी ने पचास हजार रुपए का लोन ले लिया, उनको आसानी से लोन मिल गया। अब वो क्या कर रहे हैं, इसका भुगतान करने में पूरे तरीके से असमर्थ हो चुके हैं। क्यों? क्योंकि उनका बिजनेस व्यापार जो है पूरे तरीके से ठप हो चुका है, उनका अपना घर का खर्च चलाना ही बड़ा मुश्किल हो रहा है, वो भुगतान कैसे करें? आप लोग सभी जानते होंगे, अगर आपने किसी बैंक एनबीएफसी से किसी प्रकार का कोई भी लोन ले लिया, आप उसका भुगतान नहीं कर पाते हैं तो आपके पास में रिकवरी एजेंट कॉल करते हैं, आपको डराते हैं, आपको धमकाते हैं, इवन आपकी इज्जत पर पूरी तरह से प्रहार करते हैं। ऐसे ही कुछ व्यक्ति होते हैं जो कि बहुत ज्यादा इनसे परेशान हो जाते हैं, इनकी दहशत उनके माइंड में पूरी तरह से क्रिएट हो जाती है। और कुछ व्यक्ति ऐसे हैं जो प्रोफेशनली अच्छे तरीके से चीजों को जानते हैं, समझते हैं, पढ़े लिखे हैं, रूल्स पता है, गाइडलाइंस पता है, सब कुछ पता है, तो वो तो इनके खिलाफ शिकायत दर्ज करा देते हैं। लेकिन कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जो रूल्स वगैरह सब जानते हैं, पढ़े लिखे भी होते हैं, चीजों को समझते भी हैं, लेकिन वो इस पचड़े में नहीं पड़ते, राइट। वो अगर आ, कोई उनसे एक्स्ट्रा अमाउंट मांगा जाता है तो वो पे कर देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो पिछले काफी टाइम से क्या हो रहा है, जो डिफॉल्टर्स की तादाद है वो बहुत ज्यादा बढ़ती जा रही है। जब डिफॉल्टर्स की तादाद बढ़ती जा रही है तो लोगों के जो CIBIL है पूरे तरीके से, जो CIBIL पूरी तरह से है वो डाउन होता जा रहा है। अब जब CIBIL डाउन होता जा रहा है तो व्यक्तियों को बहुत ज्यादा दिक्कत परेशानी आती जा रही है।
ऐसे काफी हमारे सब्सक्राइबर्स हैं जो कि पूरे तरीके से हमें बताते हैं, सर मुझे प्राइवेट जॉब की आवश्यकता थी, मैं वहां पर आवेदन करने गया तो बंदों ने मुझसे CIBIL की डिमांड की कि भाई कल को हम अगर इसको पैसा देने लगे, पैसे को ये किस प्रकार से संभालेगा, क्या इसका लेन देन का प्रोसीजर है, क्या सारी चीजें हैं, तो प्राइवेट कंपनी ये सब चीजें भी देख रही हैं। तो व्यक्ति चाहता है कि वो बैंक और एनबीएफसी से छुटकारा पाए और पूरी तरीके से पीछा छूट जाए और उसका CIBIL भी खराब ना हो। तो देखिए, जब एक व्यक्ति डिफॉल्ट करता है लोन तो उसकी मंशा बिल्कुल ये नहीं होती है कि वो लोन को डिफॉल्ट करे, उसकी मंशा ये होती है कि वो टाइमली पैसा दे दे। लेकिन क्या करें, मजबूरी है, कब पता किस पर आ जाए और किसको दिक्कत परेशानी में डाल दे। तो ऐसे कई हमारे सब्सक्राइबर हैं जो कि चाहते हैं उनका CIBIL score खराब ना हो और इनसे पीछा छूट जाए। तो ऐसे ही एक हमारे सब्सक्राइबर हैं रवि कुमार। रवि ने एक एनबीएफसी के माध्यम से लोन लिया था आज से डेढ़ दो साल पहले। उसको कंटिन्यू पे भी कर रहे थे, लेकिन भैया जॉब चली गई, बच्चों की तबीयत खराब हो गई, घर खर्च चलाना मुश्किल हो रहा था, तो वो ईएमआईज कहां से पे करते। उनकी जो टोटल ईएमआईज हैं वो डिफॉल्ट हो गई। उन्होंने जब जॉब के लिए काफी जगह पे ट्राई किया प्राइवेट, तो उनका CIBIL score की डिमांड रखी गई और जब उनके CIBIL score की डिमांड रखी गई तो वो बहुत ज्यादा परेशान हो गए, डर गए, घबरा गए। फिर उन्होंने से बात की कि देखिए मैं अपना CIBIL score को बेहतर करना चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि किसी भी तरीके से मेरा CIBIL score बेहतर हो जाए, मुझे इससे आप छुटकारा दिलाइए, मुझे आप इससे पूरे तरीके से पीछा छुड़ाइए। उस एनबीएफसी को काफी उन्होंने मैसेज भी किए, काफी ईमेल्स भी किए। तो एनबीएफसी से बात करने के बाद में उनको क्या सॉल्यूशन मिला, उनको यही सॉल्यूशन मिला कि भाई आप एक काम करो, जो पूरा अमाउंट है, एक्चुअल अमाउंट, वो आप पे कर दो, आपका CIBIL score बेहतर हो जाएगा, आपको कोई दिक्कत परेशानी नहीं आएगी। बंदे ने बहुत कोशिश की, लेकिन वो पूरा जो अमाउंट था उसको वो अर्जित नहीं कर पाया, क्योंकि बहुत ज्यादा इंटरेस्ट लगा रखा था, बहुत ज्यादा हाईएस्ट पेनल्टी लगा रखी थी और बहुत सारी समस्याएं बनी हुई थी। तो एनबीएफसी पूरे तरीके से समझ गई कि ये व्यक्ति पैसा जरूर देगा क्योंकि इसको CIBIL की आवश्यकता है। तो एनबीएफसी ने उसको ऑफर देने शुरू कर दिए, बहुत बेहतर बेहतर ऑफर दिए, लेकिन उसको पूरे तरीके से समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे, उसका दिमाग पूरी तरीके से खराब था। क्योंकि देखिए आपको पता है जब आपका CIBIL score खराब होता है तो आपको कोई बैंक एनबीएफसी लोन नहीं देता है, लेकिन अगर कुछ व्यक्ति पूरी तरीके से आपसे पैसा देने के नाम पर CIBIL मांगते हैं तो चलो ठीक है, लेकिन यहाँ तो जॉब के नाम पर CIBIL मांगा जा रहा है, जॉब देने के नाम पर CIBIL score देखा जा रहा है, तो व्यक्ति पूरे तरीके से परेशान था। एक दिन एक रिकवरी एजेंट उनको कॉल करता है और कहता है कि भाई अगर आप अपने लोन का सिर्फ चालीस फीसदी ही हमें भुगतान कर देंगे तो हम आपको विश्वास दिलाते हैं आपके CIBIL score पर किसी प्रकार का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा और आपको दिक्कत परेशानी एक प्रतिशत भी नहीं बनेगी।
बंदा ने जब पूरे तरीके से ये बात सुनी तो बंदा पूरे तरीके से हैप्पी हो गया, खुश हो गया। घर जाकर के अपनी वाइफ से डिस्कस किया तो उसकी वाइफ ने कहा कि देखिए आप पेमेंट तो कर रहे हो, कहीं से हम अरेंज कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा जुगाड़ वगैरह इधर से कर रहे हैं, लेकिन आप एक बार एनबीएफसी से कंसल्ट कर लो, आप एक बार एनबीएफसी से पूरी तरीके से पता कर लो कि अगर हम इतने रुपए तक का भुगतान कर देंगे तो क्या हमारा CIBIL score खराब नहीं होगा। तो उन्होंने पूरी तरीके से एजेंट को कहा कि भाई आप एक काम करो, जो आप मुझे ये ऑफर बता रहे हो, जो ये आप मुझे स्कीम बता रहे हो, इसकी प्रॉपर डिटेल बाय ईमेल मेरे ऑफिशियल ईमेल आईडी पर आप दे दो, अपनी एनबीएफसी की ऑफिशियल ईमेल आईडी से ही। जब ये बात सुनी तो जो एजेंट था उसके होश उड़ गए। एजेंट समझ गया कि भाई ये बंदा तो पूरे तरीके से आ, मेरी बात को समझ चुका है, अब ये पेमेंट नहीं करेगा। तो एजेंट ने गाली देना शुरू कर दी। एजेंट ने बताया कि ये आरबीआई का एक बहुत बड़ा अपडेट आया है, ये आरबीआई की बहुत बड़ी न्यूज आई है कि जो व्यक्ति भुगतान नहीं कर पा रहा है आप उससे इतने फीसदी में पूरी तरह से सेटलमेंट कर लो मामले को और उसका लोन अकाउंट भी क्लोज कर दो और CIBIL भी खराब ना हो उसका। तो जब भाई वाइफ से डिस्कस किया तो वाइफ ने उनको रास्ता बता दिया, क्योंकि जो उनकी वाइफ थी वो काफी ठीक ठाक पढ़ी लिखी थी और अच्छे तरीके चीजों को समझती थी। तो इस प्रकार से CIBIL को लेकर के अब बहुत ज्यादा मारी मारी चल रही है। CIBIL हर एक व्यक्ति चाहता है कि खराब ना हो, लेकिन ये हजार दो हजार रुपए देने वाली टुच्ची एप्लीकेशन, ये टुच्ची एनबीएफसी आपके CIBIL score की धज्जियां उड़ा रही हैं। तो इसीलिए मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है, यदि आपने भी किसी बैंक एनबीएफसी से किसी प्रकार का कोई भी लोन लिया है, आप अपने CIBIL score को बेहतर रखें, आप अपने CIBIL score को आवेश में आकर के खराब न करें। अगर आपका लोन है और आपको कोई ऐसा ऑफर दे रहा है जिसमें कि सेटलमेंट के नाम पर आपसे कहा जा रहा है कि आप इतने परसेंट में सेटलमेंट करा लो, आपका CIBIL score खराब नहीं होगा, वो आपके साथ में फर्जीवाड़ा कर रहा है, फ्रॉड कर रहा है। आप सतर्क रहें, अवेयर रहें। और हाँ, एक बात तो मैं भूल ही गया, अगर कोई कंपनी आपसे जॉब देने के नाम पर CIBIL score मांगती है तो आप सावधान हो जाएं, सतर्क हो जाएं, क्योंकि ऐसा कोई गाइडलाइन नहीं है, ऐसा कोई रूल नहीं है कि भाई आप प्राइवेट नौकरी देने के नाम पर CIBIL score की डिमांड करें। वैसे वो मांगते हैं, अब भाई क्यों मांगते हैं क्यों नहीं मांगते हैं ये मैं इसमें कुछ नहीं कह सकता, लेकिन ऐसा कोई रूल नहीं है। तो इसीलिए आने वाले वक्त में आपको दिक्कत हो सकती है अगर आपका CIBIL score खराब है। आप में से बहुत से ऐसे व्यक्ति होंगे जो परेशान होंगे बैंक और एनबीएफसी से, वो हमसे बात करना चाहते हैं, वो हमसे सलाह लेना चाहते हैं, वो डेफिनेटली हमसे ले सकते हैं। उसके लिए हमारा ये व्हाट्सएप नंबर आप देख पा रहे होंगे ऊपर, यहाँ पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप कॉल करेंगे कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा, मैसेज करेंगे कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा, लेकिन जब आप प्रॉपर डिटेल अपनी सेंड करेंगे, जैसे अपना नाम, अपना मोबाइल नंबर प्लस आपका करंट इशू है, और आप बताएंगे कि आपको अपॉइंटमेंट चाहिए टेलीफोनिकली, हम आपका अपॉइंटमेंट फिक्स कर देंगे और आपका जो करंट इशू है उसको सॉर्ट आउट कराने का पूरा प्रयास करेंगे। यहाँ पर हमें आपको एक चार्ज पे करना पड़ेगा। चार्ज हमें आपको ये नहीं है कि आपको 2000 पे करना है, 3000 पे करना है, 1000 रुपये पे करना है, 500 रुपये, पे करना है। बहुत मिनिमम अमाउंट पर आपको एकदम अच्छी जानकारी हमारे द्वारा प्रोवाइड करा दी जाएगी। आफ्टर पेमेंट आपके पास में तीन दिन का समय होगा, तीन दिन के अंदर आप हमसे सलाह ले सकते हैं। तो आप लोग क्या कहते हैं, क्या आपका CIBIL score भी डैमेज हो चुका है? क्या आपको भी बैंक और एनबीएफसी जो है इस प्रकार के ऑफर्स दे रहे हैं जिसमें CIBIL score को बेहतर करने की बात कर रहे हैं? आप कमेंट में अपनी राय जरूर दें। क्या आपको भी लगता है आज से पहले जो पैसा दिया जाता था हाईएस्ट अमाउंट पर वो ठीक था या ये ठीक है? मेरे हिसाब से तो वो ज्यादा ठीक था, क्योंकि उस मामले में पूरे तरीके से व्यक्ति तभी जाता था जब व्यक्ति को बहुत ही ज्यादा आवश्यकता होती थी, जब व्यक्ति किसी प्रकार से अरेंजमेंट नहीं कर पाता था तब जाकर के वो सहारा लेता था। उससे क्या होता था, उसके घर खर्च वगैरह में भी प्रॉपर तरीके से सब चीज ठीक रहती थी, वो अपना सब चीजें मैनेज करता रहता था। लेकिन अब क्या हो गया है, इस सब चीजों से व्यक्ति पूरे तरीके से अगर उसे छोटी सी चीज की भी जरूरत है तो वो लोन का सहारा लेता है। तो ये अब जितना आसान होता जा रहा है उतना ही व्यक्तियों के लिए नुकसानदायक है। आप इस सब पर क्या कहते हैं, जो भी आपकी प्रतिक्रिया है कमेंट सेक्शन में जरूर दें।